बिहार में हो रहे जमीन सर्वे में लोग अलग परेशानियाँ देखने को मिल रही है। इन्हीं सारी परेशानियों को देखते हुए बिहार सरकार के द्वारा समय समय पर अलग अलग प्रकार के नियम कानून यहाँ पे जारी किए जा रहे हैं। इन नियम कानूनों के अनुसार लोगों को यह समझाया जा रहा है कि आपको जो है से उस परेशानियों को किस तरह से यहाँ पे निपटना है। हाल ही में मिली मीडिया रिपोर्ट के अनुसार लोगों को जो है से यहाँ पे स्वघोषणा पत्र को लेकर जो है से काफी परेशानियाँ देखने को मिल रही है। दरअसल बताया जा रहा है कि जो स्वघोषणा पत्र यहाँ पर फिलअप करना है उसमें जो है से लोगों को फिलअप करने में काफी ज्यादा मुशक्कत का यहाँ पे सामना करना पड़ रहा है।
लोग आनंद
फानन में किसी न किसी प्रकार से स्वघोषणा पत्र टू और स्वघोषणा पत्र थ्री वन यहाँ पे फिलअप कर रहे हैं। उनको अंदाजा नहीं है कि जिस तरह से वो फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर रहे हैं उससे उनके जो है से सारा फॉर्म को भी रिजेक्ट किया जा सकता है। सारी समस्याओं को ध्यान में देखते हुए बिहार सरकार के द्वारा जो है से एक बहुत बड़ी कदम उठाया गया है। नए अपडेट के अनुसार जो है से लोगों को काफी ज्यादा यहाँ पे राहत दिया गया है, जिससे जो है से वह स्वघोषणा पत्र को अब यहाँ पे लंबे समय तक यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बताया जा रहा है कि अब जो है से स्वघोषणा पत्र को यहाँ पे तीन महीने से नहीं बल्कि यहाँ पे साढ़े चार महीने के लिए दोस्तों आपको समय दिया जाएगा। आप साढ़े चार महीना के अंदर जो है सारा कागजात को तैयार कर लेंगे और साढ़े चार महीना के अंदर जो है स्व घोषणा पत्र को किस तरह से फिलअप करना है उसके बारे में अच्छी तरह से जानकारियां हासिल कर लेंगे। इस तरह से काम करते हैं तो आपका जो है फॉर्म कहीं भी रिजेक्ट नहीं होगा।
और आप
आपको जो है जमीन सर्वे में काफी सहूलियत। भूमि राजस्व एवं सुधार मंत्री डॉक्टर दिलीप जायसवाल ने यह भी बताया कि अब जो है लोगों को जमीन सर्वे कराने के लिए उनको जो है साढ़े चार महीना का समय दिया जाएगा। ऐसा इसलिए किया गया कि जो है लोगों को डॉक्यूमेंट जुटाने में काफी ज्यादा यहाँ पे परेशानियां देखने को मिल रही थी। उनको जो है अलग अलग प्रकार के जो है यहाँ पे काफी दिक्कतों का मशक्कत करना पड़ रहा था। अब इस जमीन सर्वे को यहाँ पे तीन महीने के लिए टाल दिया गया है और जो है ऑफिशियल अपडेट यह भी आने वाला है कि इसको जो है साढ़े चार महीना के लिए पूरी तरह से टाल दी जाए। लोगों को जिस तरह से परेशानियां जमीनी स्तर पर देखने को मिल रही है उसका जो है समय समय पर डॉक्टर दिलीप जायसवाल के द्वारा सारा अपडेट दिया जा रहा है। सारे अपडेट को प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको जैसे सारा अपडेट समय पर प्राप्त हो। और जानकारी के लिए मैं आपको बता देता हूं कि जमीन रजिस्ट्री में भी नया नियम यहाँ पे लागू अभी नहीं हुआ है।
हो जाएगा।
इसका जो है पंद्रह अक्टूबर से जमीन रजिस्ट्री का नया नियम लागू होने वाला है। पर भी जो है जल्द वीडियो आने वाला है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
वीडियो में।